अंदर से कोई बाहर ना जा सके, बाहर से कोई अंदर ना जा सके, ऐसा कभी होता हो तो क्या हो तो यही हाला थे केजरिवाल जी की, अंदर से बाहर आ रहे हैं, बाहर से अंदर आ रहे हैं, यह सिलसला मुझे लगता है चलता रहेगा चाहे शराब हो या फिर आब हो, पीने का पानी हो, हर जगा ब्रश्टाचारी ब्रश्टाचार घोटाले ही घोटाले सामने दिख रहे हैं, गल्ती से ही सच बोलना पड़ेगा लेकिन बोलना तो पड़ेगा दिल्ली शराब नीती केस में राउज अवेन्यू कोट ने 20 जून को अर्विन केज़वाल को जमान अदे दी थी, लेकिन एडी ने इसका विरोध करते हुए दिल्ली हाई कोट की वेकेशनल बेंच में याच्छी का लगाई अब इस बीच उस सियासी गलियारों में एक वर फिर से शोर शुरू हो गया, जहां विपक्षु लगा ताराम आद्मी पार्टी पर हमला वर है तो वही दिल्ली में चॉल रहे जल संकट ने भी दिल्ली सरकार के मुश्किले और पढ़ा दी है इस बीच पीजपी नेता श्वाद्या इल्मी ने आपको घेरा है, क्या कुछ का सुनिए जो चार्जिस हैं, जो इल्जाम हैं और जिस तरह के सबूत हैं वो पुक्ता है, बाकाइदा स्कैम हुआ है, जो एक्साइज का जो रेविनियू मिलना था वो नहीं मिला है, शराब की बिक्री हुई है, हवाला ऑपरेटर्स हैं, साउत के ग्रूप को बाकाइदा प्रॉफि को फाइज को फाइदा नहीं हुआ है, आम लोगों को फाइदा नहीं हुआ है, बलकि नुकसान हुआ है, फाइदा किसका हुआ है, शराब के विक्रेताओं को और जो थोक में काम कर रहे हैं, यानि कि होल सेलर्स को और शराब कंपनियों को, तो ये साफ जाहर है, इसी के वाला उपरेटर्स हों उनके साथ पूछता चुई है कि कविता अभी भी जेल में हैं तो जाहिरे बहुत बड़ा केस तो ये है अब उनके तार केजरिवाल से किस तरह जुड़े हैं केजरिवाल खुद से योजक हैं पूरे पार्टी के हेड हैं और बाकाइदा ये पैसा नहीं है सिर्फ जितना न्याय व्यवस्था का अपमान केजरिवाल जी और उनकी पार्टी ने एक बार नहीं कई कई बार किया है मुझे लगता है उनको इसके लिए ना सिर्फ शर्मिंदा होना चाहिए बलकि माफी मांगनी चाहिए जिस तरह से आप देख रहे हैं कि उनको और नहीं हो सकता है यही है यूडिशन प्रोसेस हमारे देश का यही काम में ने आया लेका और अलग-अलग मुक्तलिफ का जो अलग-अलग लेवल पर हैं चाहिए वो सेशन्स पे हो हाई कौट हो या सुप्रीम कौट हो और अगर उनको बेकसूर माना जा रहा है क्योंकि उ यह भी जाहर है उसी तर्क से कि मनीश सौडिया के कविता बाकी सारे लोग बाकाइदा कुसूरवार हैं उनको दो जमानत मिली नहीं और एक और बात जो लगतार यह केजरिवाल जी कहते रहते हैं और उनके साथ ही कहते रहते हैं कि देखिए मंगुंडा रेडी या शरत रे तो इससे क्या मतलब है और इससे साफ जाहर है कि वो लगतार जूट बोल रहे थे अब तो जब बेल मिल जाता है तो बादालत वड़ी अच्छी हो जाती है जब बेल नहीं मिलता है तो भाजवा जिमेदार होती है एक किस तरह के दोरे माप धंड है उनके अगर आगर आपन घोटाले घोटाले सामने दिख रहे हैं तो हम अच्छा करेंगे ऐसे में यह लोग जो जिली आवाले पार्टे के तुमांगे वहां पर किसको रूपा गया है तो हमें गांधी जीन के दर्शन करने से रूपा जाए है अब देखे हर एक चीज का जवाब नौटंकी बाजी झुछी तो होती नहीं है कभी-कभी तो काम करना पड़ेगा गलती से ही सच बोलना पड़ेगा लेकिन बोलना फड़ेगा दुनिया भर के लोगों को गव और अलजयाम लगाते वे Saya was homo चाहे वो दिल्ली पुलिस हो, चाहे वो हर्याना सरकार हो, चाहे वो हिमाशल सरकार हो, चाहे वो यूटी सरकार हो, अब उन्होंने सब को इल्जाम लगाए, लेकिन खुद जल मंतरी, जिसको जो सम्हाल रही है आतिशी जी, कुछ नहीं कर पाई, अब एक बहुत बड़ा सवा करोड़, वो अब 17,000 करोड़ के घाटे में चल रहा है, आप सोची, 17,000 करोड़ प्लस 600 करोड़ पहले के, ये कहां गए, किसको फायदा हो रहा है, तो जलनिगम को तो फायदा हो नहीं रहा है, कौन कौन पैसे कमा रहा है, वो टैंकर माफिय को कमा रहा है, और टैंकर माफि आई सा मिला? जो सारे आपके शराब माफिया था, उसको मिला, तो प्राइबिटाइस कर लिए, तो ही टैंकर माफिया को लाकर उन्होंने प्राइबिटाइस कर लिया है, यानि कि खुद के कज़ाने में कुछ होगा नहीं, लेकिन रिशत कोरी होगी, मनाफ़ा कोरी होगी, रिश्वत खोरी होगी मुनाफ़ा खोरी होगी टैंकर माफिया को प्रबल किया जाएगा अच्छा आप सारी बातों का जब परदा फाश होता है जब हर्याना सरकार बाकादा लिक कर देती है और कहती ही भी हमने तो परियाप पानी दिया बलकि जो मुहाइदा हुआ था उससे कब तक औरों पर दोश मढ़ेंगी आतिशी जी जा तो कह दे कोबिट के वक्त में क्या हुआ था इतनी हाई तौबा की लेकिन आकरी में लिखना पड़ा ना कद एंद्री सरकार को और कहा कि कोबिट के लिए आप तयारी कीजिए क्योंकि हम नहीं हैं अगर आप असक्षम है अगर आप निकमे हैं अगर आप से कुछ नाकारा हैं अगर आप पूरी तरह से अयोग की हैं अगर आपका सर्फ काम जूट मुड का जेल से बेल बेल से जेल राजनीती का जूट बोलने का है तो आप जल मंतराले से इस्दिफा दीजिए न ये नाटग की बाजी के चलते क्यों आप प्रोटेस कर रही हैं कि उसे क्या हुगा और प्रधान मंत्री जी घाय तर चाहते हैं आपके जल मंत्राले से इस्तिफा दीजें और कहिए मुझे मुझे ँच्छ नहीं होता है आप लोग दिल्ली के लिए कुछ कर लीजे ये तो कहना चाहिए ना आप दिल्ली के लोगों के जज़बातों के साथ किलवार क्यों कर रहे हैं देखी शराब घोटाला हुआ था उसे मुनाफ़ा खोरी हुई बहुत बड़ा वो कांडवा घोटाला हुआ लेकिन कमसे कम आम लोगों पर तबात नहीं आई ना उनकी जिंदगियों पर तो चाहें शराब हो या आब हो आम आदनी पार्टी का काम और आम आदनी पार्टी का पाप सिर्फ और सिर्फ घोटाला करना और उसके बाद जूट बोलना है